आज दोस्तों हम फास्ट ट्रैक में किस प्रकार से गुना करते हैं short तरीके से, इसके विषय में आज इस वीडियो में सिखाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आपको बताते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से 21 और 31 को गुना करना रहे तो क्या करेंगे, सबसे पहले इस दोनों को आपस में क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितने आ जाएंगे, एक, यहाँ पर लिख देंगे एक। उसके बाद क्या करने, उसके बाद एक यहाँ पर जगह छोड़ने, जगह छोड़ने के बाद इन दोनों को मल्टीप्लाई करने हैं, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितने आ जाएंगे, सिक्स, यहाँ पर सिक्स लिख देंगे। उसके बाद क्या करने दोस्तों, इसको मल्टीप्लाई करने आपस में और इसको भी आपस में मल्टीप्लाई करने। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन और इसको मल्टीप्लाई करेंगे दो, तीन दो कितने हो जाएंगे पाँच, बीच में लिख दीजिए पाँच, आपका रिजल्ट आ चुके हैं ना। काफ़ी मज़ेदार ट्रिक है दोस्तों। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगर हमें फोर्टी थ्री और ट्वेंटी वन को मल्टीप्लाई करना रहे तो सेम प्रोसेस से सबसे पहले इसको इसको क्या करेंगे, गुना कर देंगे। तो दो सॉरी तीन और एक को गुना करेंगे तो कितने आ जाएंगे, तीन। उसके बाद दोस्तों एक ब्लैंक जगह छोड़ेंगे, उसके बाद इन दोनों को गुना करेंगे तो चार दूने कितने हो जाएंगे, आठ, यहाँ पर लिख देंगे आठ। इसके बाद इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो कितने आ जाएंगे, तीन दूना छः, और इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो कितने आ जाएंगे, चार, छः चार कितने हो जाएंगे दोस्तों, दस। तो दस के यहाँ पर जीरो लिखेंगे और एक क्या कर देंगे, इसके साथ कैरी कर देंगे, यानी आठ और एक कितने हो जाएंगे, नौ हो जाएंगे, यानी कि नाइन जीरो थ्री इसका क्या है, रिजल्ट है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, फास्ट ट्रैक में कैसे गुना करते हैं। अगर हमें फोर्टी टू और सिक्सटी थ्री को मल्टीप्लाई करने के लिए कह दिया जाए तो इसके लिए हमको क्या करने होंगे दोस्तों, यहाँ पर ध्यान से सीखिएगा। इसके लिए हमको क्या करने पड़ेंगे, इसके लिए सबसे पहले इसके साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए तो तीन दूने कितने हो जाएंगे, सिक्स, और एक जगह यहाँ पर छोड़ दीजिए। उसके बाद क्या करेंगे, इसके साथ इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो कितने हो जाएंगे दोस्तों, छः चौके कितने हो जाएंगे, चौबीस। यहाँ पर हम क्या करेंगे, चौबीस लिख देंगे। उसके बाद दोस्तों इसके साथ इसको मल्टीप्लाई कीजिए और इसके साथ इसको मल्टीप्लाई कीजिए तो कितने हो जाएंगे, छः दूना बारह हो जाएंगे और चार तीन कितने हो जाएंगे, बारह, बारह बारह कितने हो जाएंगे, चौबीस, चौबीस के यहाँ पर चार लिखेंगे और कैरी कर देंगे इसके साथ दो, तो चौबीस और दो कितने हो जाएंगे, छब्बीस, यानी कि छब्बीस चार सिक्स यही इसका क्या हो जाएंगे, सही आंसर हो जाएंगे। आइए दोस्तों कुछ और क्वेश्चन देखते हैं और आपको ज़बरदस्त तरीके से समझाते हैं। अगर हमें बाईस और बत्तीस को भी मल्टीप्लाई करने के लिए कह दिया जाए तो सबसे पहले दो दूना चार, यहाँ पर चार लिख देंगे, एक जगह खाली छोड़ देंगे। उसके बाद दोस्तों इसको भी तीन दूना कितने हो जाएंगे, छः लिख देंगे। उसके बाद आपस में इसके साथ गुना करेंगे और फिर इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो इसके साथ दोस्तों जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो कितने आ जाएंगे, इसके साथ तीन दूना कितने हो जाएंगे, छः, और इसके साथ जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएंगे कितने, चार, छः चार कितने हो जाएंगे दोस्तों, दस।
यहाँ लिखेंगे दस के जीरो और एक कैरी कर देंगे, यानी कि यहाँ पर हो जाएंगे सात जीरो चार, यही इसका क्या है रिजल्ट आ जाएंगे। आइए कुछ और क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगर हमें 51 और 63 को मल्टीप्लाई करना रहे तो हमें कैसे करेंगे, तो सबसे पहले इसके साथ इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, कितने आ जाएंगे तीन, यहाँ पर तीन लिख देंगे। उसके बाद इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो छः पचे कितने आ जाएंगे तीस, यहाँ पर तीस लिख देंगे, एक जगह यहाँ पर छोड़ देंगे। उसके बाद next स्टेप में इसके साथ मल्टीप्लाई करना है, इसके साथ मल्टीप्लाई करना, तो यहाँ पर हो जाएंगे छः और छः तीन पाँच तीन कितने हो जाएंगे दोस्तों पंद्रह, पंद्रह छः कितने हो जाए इक्कीस, इक्कीस के एक लिखेंगे और दो यहाँ से कैरी कर देंगे, तो कैरी करेंगे तो तीस और दो कितने हो जाएंगे दोस्तों बत्तीस, वन थ्री, यही क्या है रिजल्ट आपका आंसर है ना। काफ़ी दोस्तों मज़ेदार, काफ़ी गजब का ट्रिक मल्टीप्लाई के लेकर। तो आपको ये ट्रिक कैसे लग रही है नीचे कमेंट लिखिएगा ज़रूर, और इसका कमेंट करके बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा। अगर हमें एट टू और फाइव वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका सही आंसर क्या होगा, सभी लोग कमेंट करके ज़रूर लिखिए अगर आप इस ट्रिक को सीख गए हैं तो। मिलते हैं नए ट्रिक के साथ, ट्रिक देखने के लिए धन्यवाद।